दौसा को Congress मानकर चल रही है कि ये हमारी सीट है, हम ही जीतेंगे। अब ये क्यों मान के चल रही है, इसके पीछे एक लॉजिक है कि सचिन पायलट ने वहां पर गुजर मीणा एक्सपेरिमेंट किया है। दलित वोट बैंक साथ आ जाते हैं तो एक फॉर्मिडेबल फोर्स हो जाता है, जिनकी मारक क्षमता बहुत मजबूत हो जाती है। क्या बीजेपी इसमें सेंधमारी कर पाएगी? अब कैसे कर पाएगी पता नहीं, मगर अगर उम्मीदवारों के नाम देखें हम तो मुरारी लाल मीणा कद्दावर नेता हैं जो सांसद बनने हैं, जिनकी वजह से वो सीट खाली हुई है। मगर मुझे Congress के कंगाली पर आश्चर्य होता है, बीजेपी की भी वही स्थिति है वहां पर कि वहां इनके पास नेता नहीं है जिसे वो साफ तौर पर कह सके ये हमारा कैंडिडेट है। मुरारी लाल मीणा इतने चतुर नेता है कि उनके पेट में क्या है कोई नहीं जानता। शायद सचिन पायलट से वो बातचीत किए होंगे। इधर गोविंद सिंह डोटासरा लगातार मीटिंग ले रहे हैं अध्यक्ष की हैसियत से, मगर वहां फैक्टर जो होगा वो सचिन पायलट एक फैक्टर होगा। लेकिन बीजेपी ग्राउंड पर बहुत काम कर रही है, ग्राउंड पर बहुत काम कर रही है। अब बीजेपी में जिस तरह से टिकटों का नाम आ रहा है, Congress में सविता मीणा, डीसी बैरवा, मंजू सीताराम, निहारिका जोरवाल। अब सविता मीणा और निहारिका के नाम को लेकर मुरारी लाल मीणा कह रहे हैं कि मेरे परिवार से टिकट मत दो। अब नेताओं पर ज्यादा हम भरोसा कर नहीं सकते कि वो सोचते कुछ और है, बोलते कुछ है, मगर बहुत बार वो कह रहे हैं इसलिए मैं भरोसा कर रहा हूं, भरोसा कर रहा हूं। तो क्या कोई मीणा नेता ही वहां पर उतारा जाएगा या फिर डीसी बैरवा बहुत पुराने नेता हैं, दलित हैं, क्या उन्हें चांस दिया जाएगा? पता नहीं। मंजू सीताराम का भी नाम चल रहा है, वो एसटी से पार्षद हैं और एसटी की सीट ही देना चाहते हैं सचिन पायलट, वो अपना कॉम्बिनेशन पर बनाए रखना चाहते हैं। मगर अगर बीजेपी से जगमोहन मीणा उतार दिए जाते हैं डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा के भाई, तब क्या होगा? क्योंकि जिस तरह से देखिए आज एक सूची जारी हुई, टीचर प्रधानाध्यापक को कुछ भी कह लीजिए, उसमें मीणा ज़्यादा थे और डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा ने उसे रद्द कराया है। तो एक संदेश देने की कोशिश की है उन्होंने कि मेरे साथ रहो, मैं हूं ना। अब सवाल उठता है कि क्या मीणा बड़ी संख्या में वोट नहीं करते हैं तो उन्हें वापस से जैसलमेर बाड़मेर भेज दिया जाएगा? पता नहीं, मगर किरोड़ी लाल मीणा उन्हें लेकर आए हैं। अब कहा जा रहा है कि क्या जगमोहन मीणा को पार्टी टिकट देगी या उस फॉर्मूले पर चलेगी कि परिवार से हम ज़्यादा टिकट नहीं देंगे। अच्छा, जगमोहन मीणा ऐसा नाम है कि देवली उनियारा में भी चल रहा है और Congress में भी चल रहा है। गजब का नाम है जगमोहन मीणा।
शंकर लाल शर्मा जो हैं वो बुजुर्ग हो गए हैं, मगर नेताओं का रास्ता नहीं है। जब तक सांस चलती है वो चाहते हैं कि विधायक, सांसद, मंत्री हम बने रहें। तो शंकर लाल शर्मा भी एक कैंडिडेट हैं। वृद्धि चंद शर्मा है, आ, वो भी वहाँ पर सांगानेर के नेता हैं, मगर वो ब्राह्मण संगठनों से अपना नाम भिजवा रहे हैं। अरुण चतुर्वेदी भी नाम भिजवा रहे हैं। नीलम गुजर भी वहाँ एक कैंडिडेट हैं जिनके लिए संगठन से भी नाम जा रहा है कि क्या अगर वहाँ मीणा कैंडिडेट Congress की तरफ से आता है तो गुजर कैंडिडेट उतार कर बीजेपी कोई खेल खेल सकती है, उसके अपने जो वोट बैंक है उसे पा सकती है, पता नहीं। मगर वहां पर अभी भी मीणा, गुजर और दलितों के भरोसे Congress है। अब जगमोहन मीणा बड़ा फैक्टर है या फिर बीजेपी से कोई और कास्ट का, चाहे एससी का हो या गुजर हो, और वो बाकी जातियों का वोट ले सके तो बड़ा फैक्टर हो सकता है। इसलिए इस सीट पर जो कब्जा है Congress का, कब्जा टूट भी सकता है, मगर फिलहाल तो वहां Congress मजबूत दिखाई दे रही है। देवली उनियारा चलते हैं। देवली उनियारा के जो विधायक थे वो टोंक सवाई माधोपुर से सांसद बन गए हैं, हरीश मीणा। अब हरीश मीणा की जगह कौन चुनाव लड़ेगा पता नहीं, मगर कई नाम आ रहे हैं सामने। नमो नारायण मीणा के बारे में कहा जा रहा है कि अगर वो आ जाते हैं तो निर्विवाद हैं और वो चुनाव जीत भी सकते हैं। उनको लेकर बहुत ज़्यादा दूसरी जातियों में रिजर्वेशन नहीं है। राम नारायण मीणा एक बुजुर्ग नेता हैं, आ, वो भी टिकट मांग रहे हैं, हालांकि हड़ौती इलाके से हैं। हनुमंत मीणा जो हरीश मीणा के बेटे हैं, उनका नाम भी चल रहा है, हालांकि कमज़ोर है थोड़ा। एक में अजीत मीणा है, Congress के कार्यकर्ता लगते हैं, बहुत एक्टिव रहते हैं वो सोशल मीडिया पर। उनका मैं देख रहा था Twitter हैंडल, वहाँ पर वो राकेश मीणा, नरेश मीणा का नाम भी चला रहे हैं और पिछले कुछ दिनों में का भी नाम चला है। मगर ये भी Congress की एक मजबूत सीट है, पर बीजेपी अगर यहाँ गुर्जर कैंडिडेट उतारती है और बाकी जातियों का वोट लेकर चली जाती है, जाट बड़ा फैक्टर है। देखिए बीस हजार के आसपास देवली उनियारा दूसरी जातियां मिलकर वहां खेल कर सकती है। ये 50-50 वाला सीट है, दौसा की तरह बहुत मजबूत सीट नहीं है Congress के लिए, मगर ये Congress की चूंकि सीट है इसलिए वो मान के चल रहे हैं कि टोंक में सचिन पायलट विधायक है और टोंक जिले में ही आता है, इसलिए उनके जिले का मामला है। मगर फिर भी अगर गुजर कैंडिडेट उतरते हैं बीजेपी के से तो शायद ये सचिन पायलट के भविष्य का चुनाव नहीं, इसलिए गुजर अपने सजातीय।
वहां पर कि मेरा टिकट फाइनल है। राजेंद्र गुर्जर कह रहे हैं कि संघ का समर्थन है। विजय बैंसला पिछली बार चुनाव लड़े थे, हालांकि उनके नाम पर बहुत सारे रिजर्वेशन हैं। सीताराम पोसवाल के बारे में कहा जा रहा है कि ऐसे कैंडिडेट हैं भी वोट मिल सकता है। सुनीता बैंसला भी मिल रही हैं आज दिल्ली में, तमाम नेताओं से उनकी तस्वीरें आ रही हैं। मगर नायब सिंह सैनी वाला एक्सपेरिमेंट बीजेपी कर सकती है। सैनी जी एक बार और विधायक बनने के लिए व्यग्र हैं। हिंडौली से हारने के बाद उन्होंने सारा ध्यान लगा रखा है, बस एक बार टिकट मिल जाए। अब उनको टिकट मिलता है और Congress से कोई मीणा आता है। देखिए, Congress से चाह रहे हैं सचिन पायलट कि मेरा एक्सपेरिमेंट जो है, कामयाब एक्सपेरिमेंट, वो जारी रहे और मैं किसी मीणा को ही उतारूं। अगर वो मीणा को उतारते हैं और प्रभुलाल सैनी उतरते हैं बीजेपी से, तो गुजर जा सकते हैं मीणा कैंडिडेट के साथ। तो ऐसे में यहां पर दिक्कत हो सकती है, मगर प्रभुलाल सैनी के साथ बाकी जातियों के वोट भी जा सकते हैं जाटों के। तो ये भी, ये सीट 50-50 में मान के चल रहा हूं। अब झुंझुनू, देखो झुंझुनू कागज पर Congress की सबसे मजबूत सीट दिखाई देती है, जहां पर का चलता है। सांसद उनकी पत्नी राजबाला ओला चुनाव लड़ेंगी, अमित ओला चुनाव लड़ेंगे। इसे लेकर पसोपेश बना हुआ है। लोग कह रहे हैं कि ओला परिवार ही जीतेगा, मगर क्या बीजेपी के जाट नेता इतना मजबूत हैं कि जाटों का वो वोट बड़ी संख्या में बटोर सके? वहां एक अजीब लड़ाई है। लड़ाई यह है कि बबलू चौधरी अगर चुनाव में उतरते हैं तो राजेंद्र भांभू भी उतर जाते हैं और दोनों का वोट जो है वो बंट जाता है। अब इस बार भी क्या पता दोनों उतर जाएं। उधर शुभकर्ण चौधरी को लगता है कि एक बार और टिकट मिल जाए हमें, तो शुभकर्ण चौधरी भी लाइन में लगे हुए हैं। वहां पर तीन-तीन, अ, जाट उम्मीदवार जो हैं वो बीजेपी से ट्राई कर रहे हैं और इसी बीच राजेंद्र गुढ़ा वहां पर जगह खोज रहे हैं, मैं जीत सकता हूं अगर राजपूत वोट मिल जाए। और आजकल इंशा अल्लाह इंशा अल्लाह हर बार हर बात पे करते रहते हैं और दलितों के लिए गांव-गांव घूम रहे हैं। ओला के जो दो टांगे हैं, एक दलित और एक मुस्लिम, उस पर वो चोट करना चाह रहे हैं। वो चाह रहे हैं कि वोट बटे तो हम निकल जाएं। उनकी भी इच्छा विधानसभा में आने की बहुत है, मगर वहां पर भी कहा जा रहा है कि बीजेपी एक्सपेरिमेंट कर सकती है। बीजेपी एक्सपेरिमेंट इस बात को लेकर कर सकती है कि बनवारी लाल सैनी को टिकट दे सकती है या फिर और भी अशोक सैनी या पता नहीं एक उम्मीदवार हैं जो Congress से आए हैं, वहां पर कहा जा रहा है कि सैनी जो हैं वो करीब करीब जाटों के बराबर हैं। अब ये कहा जा रहा है, सैनी कह रहे हैं, वैसे जाट कहते हैं कि हम सबसे ज्यादा हैं, तो अगर सैनी समाज को टिकट देती है बीजेपी तो बाकी समाज का टिकट मिलकर वो चुनाव बना सकते हैं, ऐसा दावा है। क्योंकि झुंझुनू में वो एक्सपेरिमेंट हरियाणा वाला बीजेपी करना चाहेगी अगर जाट बड़ी संख्या में आते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। बाकी तो वहां पर Congress से भी ज्यादा जाट नेता बीजेपी के पास हैं, इसलिए ये सीट कागजों पर Congress की दिखाई दे रही है, मगर कहीं भी जा सकती है, गुढ़ा के पास भी जा सकती है और बीजेपी के पास भी जा सकती है। अब खींवसर सीट है, खींवसर को लेकर सबकी नजरें लगी हुई है कि हनुमान बेनीवाल का क्या होगा। ढाई हजार से चुनाव जीते और पोस्टल बैलेट ने बड़ा काम किया वहां पर, इसलिए चुनाव जीते। अब इस बार उपचुनाव में हनुमान बेनीवाल है नहीं, तो वहां उनकी पार्टी से नारायण बेनीवाल या कनिका बेनीवाल, दोनों में से कौन चुनाव लड़ेगा, हनुमान बेनीवाल के लिए ये यक्ष प्रश्न है और परिवार में से चुनना हो तो मुश्किल और बढ़ जाती है। हालांकि हनुमान बेनीवाल बहुत चतुर नेता हैं और वो बीच का रास्ता कोई जरूर निकाल लेंगे जहां से परिवार में एका का एक संदेश जाए। मगर कहा जा रहा है कि रेवत राम डांगा वहां पर पिछले चुनाव से भी ज्यादा मजबूत होकर उभरे हैं, ऐसा बीजेपी का दावा है। ज्योति मिर्धा का नाम आ रहा है, मगर शायद वो अब इतनी लगातार दो हार के बाद विधानसभा और लोकसभा वो चुनाव नहीं लड़ना चाहेंगे, मगर चुनाव तो कौन नहीं लड़ना चाहता, टिकट मिलता है तो। वैसे रेवत राम डांगा का नाम वहां पर मजबूती से लिया जा रहा है, जो गांव-गांव घूमकर हनुमान बेनीवाल से दो दो हाथ कर रहे हैं। खींवसर में कोई हनुमान बेनीवाल की आंख में आंख डालकर बात करे, ये पहले संभव नहीं था, मगर ये उन्हीं के साथ काम किए हुए हैं और अगर वो दुर्ग की चौहान वाला फैक्टर फिर से काम नहीं करे तो क्या पता निकल भी जाए। मगर हर बार चौहान साहब कुछ वोट ले जाते हैं और बेनीवाल जी के लिए रास्ता आसान हो जाता है। इस बार होगा या नहीं होगा पता नहीं। Congress भी उम्मीदवार उतार सकती है, क्योंकि एक सीट से उपचुनाव में बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है और आरएलपी Congress का ऐसा मानना है कि अगर मजबूत होगी तो ये Congress का ही वोट काटती है। आम आदमी पार्टी वाली हालत है। आम आदमी पार्टी के साथ Congress इसलिए नहीं जाना चाहती है या Congress के साथ आम आदमी पार्टी इसलिए नहीं जाना चाहती है कि दोनों एक दूसरे का वोट ही काटते हैं, इसीलिए शायद Congress यहां उम्मीदवार उतार दे, मगर बलि का बकरा कौन बने? मनीष मिर्धा, मिर्धा परिवार का भी नाम लिया जा रहा है। लोग कह रहे हैं चेतन डूडी को लड़ा दिए तो मामला और दिलचस्प हो सकता है, मगर शायद चेतन डूडी चुनाव नहीं लड़े। और इस तरह से खींवसर में एक काफ़ी दिलचस्प चुनाव हो गया है, जहां पर मुकाबला बीजेपी और आरएलपी में है। मुकाबला इस बार भी नज़दीकी ही रहेगा, पिछबा, पिछली बार की तरह कोई नया खेल नहीं होने जा रहा है। और इस बार ज़्यादा नज़दीकी रहा तो गेम पलट भी सकता है, क्योंकि हनुमान बेनीवाल खुद नहीं है। नारायण बेनीवाल की छवि पाँच सालों में कितनी मजबूत रही है पता नहीं। अब रामगढ़ की बात कर लेते हैं। शोले वाला रामगढ़ नहीं, मेवात वाला रामगढ़। वैसे बीजेपी के लिए वो एक्सपेरिमेंट रहा है। ज्ञानदेव आहूजा वहां से विधायक रहे और बड़े कट्टर विधायक रहे, जहां उन्होंने लगातार मुस्लिमों पर हमला बोलते रहे। उनके भतीजे जय आहूजा पिछली बार लड़े थे, बहुत कम वोट आया, करीब छब्बीस हजार के आसपास। सुखवंत सिंह सबसे ज्यादा वोट लेकर गए थे, निर्दलीय थे या फिर कोई स्थानीय आजाद समाज पार्टी के थे। तो कहा जा रहा है कि सुखवंत सिंह पर इस बार बीजेपी बाजी लगा सकती है और वो सुखवंत सिंह और जय आहूजा का जो वोट बटा था, अगर वो वोट बटे नहीं तो Congress की एकमात्र उम्मीदवार जुबेर खान की पत्नी साफिया जुबेर को कड़ी टक्कर मिल सकती है। वैसे भंवर जितेंद्र सिंह और टीकाराम जूली वहां पर पूरी तरह से बिसात बिछाने में लगे हैं कि दलित और अल्पसंख्यक वोटों का बंटवारा नहीं हो, और बीजेपी चाह रही है कि हिंदू वोटों का और सिख वोटों का बंटवारा नहीं हो और मुकाबला कांटे का हो। और देखिए, अगर पिछली बार देखें जय आहूजा और सुखवंत सिंह के वोट को मिला दें तो फिर जुबेर खान के लिए मुश्किल था वो चुनाव। अगर ऐसा होता है तो इस बार भी टक्कर है। वहां पर बनवारी लाल सिंघल भी टिकट मांग रहे हैं, मगर मुझे लग रहा है कि लोगों का कहना है वहां के सुखवंत सिंह को शायद टिकट मिल जाए। अब आदिवासी इलाके की बात कर लेते हैं। आदिवासी इलाके में देखिए, सलूम्बर में अमृतलाल मीणा के बेटे और बेटी का भी नाम चल रहा है, और जिनके देहांत से ये सीट खाली हुई, अविनाश मीणा, नरेंद्र मीणा का नाम चल रहा है, सोनल मीणा का नाम चल रहा है, दुर्गादास मीणा का नाम चल रहा है। Congress से रघुवीर मीणा और उनकी पत्नी बसंती मीणा हारते हारते ये थक गए हैं, मगर फिर से लड़ने के लिए तैयार हैं, इनको टिकट मिल जाता है तो। रेशमा का नाम भी वहां पर चल रहा है और हो सकता है कोई नया कैंडिडेट भी आ जाए, क्योंकि वहां पर बाप पार्टी ने साफ कर दिया है कि चौरासी और सलूम्बर में हम Congress से गठबंधन नहीं करेंगे, अकेले जाएंगे। वहां पर भी यही दिक्कत है आम आदमी पार्टी और Congress वाली कि बाप के जो वोट बैंक है वही वोट बैंक Congress का है, दोनों साथ लड़ेंगे तो एक पार्टी का खत्मा खात्मा होना तय है। इसलिए Congress को अपने अस्तित्व बचाने की लड़ाई लड़नी है। अब Congress से कौन टिकट लेकर आता है? रघुवीर मीणा और बसंती मीणा बहुत बार हार चुके हैं, क्या नया व्यक्ति को टिकट मिलता है? सलूम्बर में बीजेपी मजबूत दिखाई दे रही है ऐसा कहा जाता है, मगर चौरासी चौरासी में जो जीत का मार्जिन था करीब चौरासी हजार के आसपास राजकुमार रोत का, राजकुमार रोत सांसद बन गए हैं। कहा जा रहा है बाप पार्टी ही यहां जीतेगी और बाप पार्टी ने टिकट देने का नया फॉर्मूला बनाया है कि पहले हम वोटिंग कराएंगे अपने कार्यकर्ताओं से और वोटिंग में जो जीतेगा उसे टिकट मिलेगा। वहां पर पोपट लाल खोपड़िया का नाम सबसे ऊपर चल रहा है, दिनेश रोत और अनिल कटारा का भी नाम चल रहा है बाप पार्टी में, मगर राजकुमार रोत जिसको चाहेंगे उसको टिकट मिलेगा। बीजेपी से वो पुराने उम्मीदवार सुशील कटारा, महेंद्र बरजोड़, नानूराम परमार और एक और नाम है महेंद्रजीत सिंह मालवीय। जिस तरह से महेंद्र सिंह महेंद्रजीत सिंह मालवीय के घर में घुसकर राजकुमार रोत जीत कर आए हैं बागीदौरा से, महेंद्रजीत सिंह मालवीय भी चाह रहे हैं कि राजकुमार रोत के घर में घुसकर जीते हैं, मगर इतना आसान नहीं है। युवाओं की एक बड़ी फौज राजकुमार रोत के साथ है और Congress का सुपड़ा साफ होने की वजह से वहां पर वो मजबूत हो गए हैं। अब Congress में देखिए बहुत सारे नए और पुराने लोग टिकट मांग रहे हैं। मुकेश खाट हैं, महेश रोत हैं जो छात्र संघ के अध्यक्ष भी रह चुके हैं सुखाड़िया विश्वविद्यालय और प्रधान भी हैं, विनोद कटारा हैं, दिनेश रोत हैं, नरेश रोत हैं, विविशा भगोड़ा हैं, बासंती हैं बागड़िया, मतलब बहुत सारे नाम हैं, मगर नए कैंडिडेट को वहां पर खड़ा करना होगा। और गणेश घोघड़ा चाह रहे हैं कि हम बाप पार्टी से मुकाबला करते हुए दिखे। अब पता नहीं Congress को दिनेश खोड़निया में ऐसा क्या दिखता है, जैन समाज तो वोट देता नहीं है Congress को, मगर कहा जा रहा है कि अशोक गहलोत के फाइनेंसर रहे हैं दिनेश खोड़निया और वो सत्ता में बैठे यहाँ Congress लोगों को साध कर रखते हैं, इसीलिए दिनेश खोड़निया को कोई छू नहीं सकता और दिनेश खोड़निया से वहां पर Congress के जो मूल कार्यकर्ता हैं वो बहुत दुखी हैं, ऐसा कहा जाता है, मगर करें क्या, वहां पर कुछ कर भी नहीं सकते। दिनेश खोड़निया के भले वो जिला अध्यक्ष हैं, मगर बीजेपी भी उतनी ही चलती है। इसलिए इन सीटों पर, इन सीटों पर कहा जा सकता है कि बीजेपी के एक ही सीट है और बीजेपी को लग रहा है कि ये उपचुनाव आसान नहीं है, इसलिए कह रहे हैं कि हमारे पास तो एक ही है, एक से ऊपर जाएंगे तो हमारा गेन ही है। अब इसमें एक राजकुमार रोत का है चौरासी और एक आरएलपी का, बाकी के चार जो हैं वो Congress के हैं। अब Congress के लिए प्रतिष्ठा का सवाल है कि अगर तीन भी होता है तो दिक्कत है, मगर डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा एक बड़ा फैक्टर बने हुए हैं। और देखिए इसी आदेश की हम बात कर रहे थे कि जहां पर किरोड़ी लाल मीणा का चिट्ठी जाता है कि ये सारे निरस्त किए जाएं और ये निरस्त हो जाता है। बाबा ने चुनाव से पहले अपना पॉवर दिखाया है। क्या बाबा के पॉवर पर इनके जानने वाले मानने वाले भरोसा रखेंगे, पता नहीं। मगर हम चर्चा कर रहे थे कि अशोक गहलोत और सचिन पायलट अब दोनों सीनियर ऑब्जर्वर बन गए हैं। अशोक गहलोत तो सीनियर ऑब्जर्वर शुरू से बनते आ रहे हैं, मगर सचिन पायलट भी अब सीनियर ऑब्जर्वर बन गए हैं और दोनों नेताओं को महाराष्ट्र में जिम्मेदारी दी गई है। अशोक गहलोत को मुंबई में तो सचिन पायलट को मराठा इलाका में। अब ये कितना जाकर वहां काम कर पाते हैं पता नहीं, मगर सीनियर ऑब्जर्वर वाले पद पर क्या भूमिका होती है ये भी स्पष्ट नहीं है। वहां पर प्रभारी पहले से हैं और अविनाश पांडे और मुकुल वासनिक को अलग से लगा दिया गया है संगठन के प्रभारी के रूप में। इनका क्या काम होगा पता नहीं, मगर आ, मुझे लग रहा है कि राजस्थान के उपचुनाव में भी इनकी महत्वपूर्ण भूमिका होने वाली है। ये महाराष्ट्र में कितना समय देंगे, पर Congress के पास नेताओं की कमी है, जिसकी वजह से जितने भी नेता दिखाई दे रहे हैं Congress में, भूपेश बघेल हों, टी के सी देव हों, जिनके नाम आपने सुने होंगे, चाहे नासिर हुसैन हो, सबको सबको Congress ने महाराष्ट्र में, तारिक अनवर हो, सबको झारखंड में लगा दिया है। और वहां से अब क्या नतीजे आते हैं पता नहीं, पर बीजेपी के लिए हरियाणा चुनाव के बाद ये मोमेंटम बनाए रखना जरूरी है और Congress के लिए लोकसभा चुनाव से जो संजीवनी मिली थी उसे खोजने के लिए किसी हनुमान को भेजना पड़ेगा जनता के बीच, जो संजीवनी बूटी वाला पहाड़ लेके घर घर घूमे, तभी जाकर कुछ हो सकता है।